Hey guys welcome back my channel. So आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही Spicy Matar mashroom और पनीर की सब्ज़ी, जिसमें कि मैंने प्याज एंड लहसुन को स्किप किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बना लूँगी मसाले। तो उसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें ऐड कर दिया है मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टीस्पून जीरा पाउडर। तो अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ गर्म पानी और फिर इसे मिक्स करके मैं कुछ टाइम के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी जिससे कि ये मसाले अच्छे से फूल जाए। तो चलिए इधर अब हम पनीर को फ्राई कर ले रहे हैं। सो उसके लिए मैंने ले लिया था वन टेबल स्पून ऑयल और उसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है ये पनीर। और पनीर को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हमें थोड़ा गोल्डन ब्राउन कर लेना है सिर्फ। तो ऐसे आप देख सकते हैं, थोड़ा ऐसे ही हमें सुनहरा कलर कर लेना है। तो चलिए ये भी फाइनल हो गया है, तो इसे भी हम ट्रांसफ़र कर देंगे अलग बर्तन में। और फिर हम इस मशरूम को भी अच्छे से थोड़ा, मतलब कि इसको भी थोड़ा ऐसे ही गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। सो इसलिए ये थोड़ा ब्लैक लग रहा है क्योंकि मैंने इसे कल ही फ्रिज में से निकाल कर रखा था और फिर इसे धोकर मैंने बाहर ही रख दिया, तो इसी वजह से ये इसका कलर थोड़ा डिसकलर हो गया। तो चलिए कोई बात नहीं, इसको भी मैंने उतार लिया है और सेम कढ़ाई में मैं डाल दूँगी दो से ढाई चम्मच, मतलब कि दो से ढाई टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। और मसाले में मैंने ये ले लिया है, तो आप देख सकते हैं दो तेज़पत्ता, कुछ काली मिर्च और दालचीनी का टुकड़ा। और इस ये है टमाटर पेस्ट, जिसको मैंने दो मीडियम साइज़ टमाटर को मैंने ग्राइंड कर लिया है और इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया था चार सूखी लाल मिर्च। तो टमाटर भी हमारा अच्छे से जब फ्राई हो जाएगा तो इसके अंदर मैं ऐड कर दे रही हूँ ये वन टीस्पून क्या बोलते हैं उसे, अदरक का पेस्ट और वन टीस्पून हरी मिर्च पेस्ट, क्योंकि स्पाइसी मसाला करी है सो थोड़ा स्पाइसी तो होना चाहिए। तो अब इस ये भी मसाला अच्छे से पक जाएगा तो उसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं जो मसाले को हमने पानी में भिगो रखा था। तो ये भी मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। तो ये देखिए ये मसाला भी अच्छे से फूल चुका है। तो अब इसी मसाले को उसमें कर दूँगी ऐड।
तो ये मैंने ऐड कर दिया है और इसे भी अब अच्छे से कुक कर लूँगी। ज़रूरत हो तो इसमें थोड़ा हम पानी भी ऐड कर देंगे। और ऊपर से मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ हम्म, नमक। तो नमक मैं ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने लिया है वन टीस्पून मैंने भी नमक लिया है और थोड़ा सा। तो इसे भी अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे भी अब अच्छे से पका लूँगी जब तक कि इसमें से तेल बाहर ना आने लगे। तो ये देखिए, तेल भी हमारा अच्छे से सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। तो इसे भी अब अच्छे से कुक कर लिया है। तो इसके अंदर मैं अब ऐड कर दे रही हूँ मटर। तो मटर डालने के बाद भी हमें थोड़ा पका लेना है जिससे कि मटर हमारा हाफ़ डन हो जाए। तो तब तक हमें इस मसाले को और मटर को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मटर भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इसके अंदर मैं ऐड कर दे रही हूँ ये मशरूम और पनीर को। अब इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसको भी मैं दो मिनट और कुक कर लूँगी। तो देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आया है और इसमें से खुशबू भी बहुत ही प्यारी आ रही है। सो ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देख सकते हैं इसमें से तेल भी सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। तो मैं इसके अंदर ऐड कर दे रही हूँ ये गर्म पानी। तो पानी मैंने ऐड कर दिया है और इसे अब मैं ढक दूँगी। तो ढक के मैंने इसे पाँच से सात मिनट अच्छे से पका लिया है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा मटर, मशरूम एंड पनीर बनके हो गया है तैयार। सो, इसे हम जैसे कि हम लोगों में वैष्णव भोज होता है जिसमें हम प्याज लहसुन कुछ भी ऐड नहीं करते हैं तो उस मतलब कि ओकेशन में ये डिश बनाया जाता है। तो जैसे कि कभी हमारे घर में मंगलवार हो गया या मंडे या कोई भी डे प्याज लहसुन भी नहीं खाया जाता है तो उसी डे को ये सब सब्जियाँ हम बनाकर खा सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी एंड यम्मी होता है। सो ये बनने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और मिक्स करने के बाद मैंने इसे ढक दिया है। तो कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी? अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे लाइक, कमेंट एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.